राहू जब अशुब फल देता है तो व्यक्ति के सुभाव और आदतों में क्या बदलाव देखने को मिलते हैं अशुब राहू व्यक्ति को कौन सी बुरी आदतों में जगड सकता है अब आईए पंडे जी से विस्तार से जानते हैं पंडे जी कुछ तो आपने बाते बता दी हैं कि राहू की असर से क्या बुरी आदते होती हैं और थोड़ा सा और डीटेज में बता दीजी देखे राहू असुफल देता है तो सरीर में अकडन रहती है जिसका राहू खराब होगा उसके सरीर में अकडन की बिमारी हो जाती है हद्दियां तेड़ी मेड़ी होने लगती हैं हद्दियों में दर्ब सुरू हो जाता है और राहू अगर और खराब हो तो ऐसा व्यक्ति दूसरों का बुरा करने के लिए खड़ेंत रसता है राहू पीरित व्यक्ति के दिमाग में हमेशा भ्रम की स्थिती बनी रहती है बिना बात के भी मन में भय रहता है राहू जब परिसान करता है तो व्यक्ति अपना नीड़े बार बार बदलता है राहू जब खराब होता है तो नाखून गंदे रहते हैं नाखून तूटना सुरू होते हैं और नाखून में गैंगरीन की सिकायत हो जाती है नाखून सडने लगते हैं गैंगरीन जैसे रोग होने लगते हैं राहु असुप्फल देता है तो बैक्ती को नसे की लत लग सकती है ऐसा बैक्ती ना माँ को पहचानता है ना बाप को पहचानता है ना बहन भाई को पहचानता है ऐसे ब्यक्ति को सिर्फ और सिर्फ नसा दिखाई देती है पानी, आग और उचाई से डर बना रहता है घर में अगर आपके मारवल लगा हुआ है तो वो मारवल क्रिक हो जाता है उसमें दरारें आ जाती हैं, दिवारों में दरारें आ जाती है ये सब देखने को मिलता है असुब राहु के प्रभाव से जैमाबिन दिवासनि दर्शन 24 यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सेर करें और सब्सक्राइब करें